अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to Innovational Blends. इस वीडियो में मैं फ़ॉन्ट्स पर बात करूंगी कि अगर आप कोई कार्ड बना रहे हो या कस्टमाइज़ कोई निकाह नामा है या कुछ भी जिसमें आपने फ़ॉन्ट यूज़ करने हैं, तो फ़ॉन्ट्स यूज़ करने का क्या पैटर्न होता है, किस तरह से फ़ॉन्ट्स यूज़ करते हैं, कौन से फ़ॉन्ट्स यूज़ करते हैं और फर्दर फ़ॉन्ट्स को हम डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। अभी मैंने Illustrator ओपन किया हुआ है। अब मैं टूल बार से टाइप के ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेती हूँ, थोड़ा सा टाइप साइज़ को इंक्रीज़ कर लेते हैं और कुछ टाइप करते हैं। मैं Illustrator लिख लेती हूँ, चलें। और इसकी फिर मैं तीन बार इसको डुप्लीकेट करके तीन कॉपीज़ बना लेती हूँ, बिकॉज़ थ्री टाइप्स के फ़ॉन्ट्स होते हैं जो हम यूज़ करते हैं अभी, serif, sans serif and script font. अभी जो ऑलरेडी मैंने टाइपिंग की हुई है ये है हमारा सन Cerif font, जिसमें जो सिंपल फ़ॉन्ट होता है, जिसमें कोई स्टाइलिंग नहीं होता, बिल्कुल स्मूथ फ़ॉन्ट होता है। Now the second type of font is serif, जिसके लिए Illustrator को सिलेक्ट करके फ़ॉन्ट्स के ऑप्शंस में जाके Cerif font सर्च आउट करके उसको सिलेक्ट करती हूँ ताकि आप लोगों को पता चले Cerif font कौन सा है। Cerif fonts भी सिंपल होते हैं, लेकिन जस्ट इनके कॉर्नर्स पे थोड़े से शार्प एजी कॉर्नर्स होते हैं, थोड़ी सी स्टाइल होता है कॉर्नर्स पे। Now observe the difference between sans serif and serif font. बहुत माइनर डिफरेंस होता है इन दोनों का। And the third and last one is script font. और Script font मतलब वो फ़ॉन्ट्स होते हैं जो हम कैलीग्राफी में या फिर जो हैंड राइटिंग स्टाइल के फ़ॉन्ट्स होते हैं, बहुत स्टाइलाइज फ़ॉन्ट्स होते हैं जो सिर्फ डेकोरेशन पर्पस के लिए यूज़ होते हैं। लेकिन जो सेरिफ और सन Cerif fonts होते हैं वो इंफॉर्मेटिव, जहाँ पे हमें कोई इंफॉर्मेशन देनी हो वहाँ पे हम यूज़ करते हैं। और इनका यूज़ करने का पैटर्न ऐसे होता है कि या तो हम सेरिफ को Script font के साथ यूज़ कर लें या फिर सन सेरिफ को स्क्रिप्ट के साथ यूज़ कर लें। ऐसा नहीं कर सकते कि हम सन सेरिफ को और स्क्रिप्ट को और मतलब इन तीनों को साथ यूज़ कर लें या फिर सेरिफ और सन सेरिफ को साथ यूज़ कर लें। प्रॉपर वे जो फ़ॉन्ट को यूज़ करने का होता है वो यही होता है कि सेरिफ के साथ Script font यूज़ करें या सन सेरिफ के साथ Script font यूज़ किया जाए। Illustrator पे हमारे लिमिटेड फ़ॉन्ट स्टाइल्स होते हैं, लेकिन अगर हम और ज़्यादा फ़ॉन्ट्स हमें चाहिए, कुछ डिफरेंट फ़ॉन्ट्स चाहिए तो गूगल से हम उनको फ़ॉन्ट्स को डाउनलोड भी कर सकते हैं। लेफ़्ट कॉर्नर पे सारे फ़ॉन्ट स्टाइल्स हैं और राइट साइड पे हमारे पास डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा होगा। आपको जो भी फ़ॉन्ट चाहिए आप उसको डाउनलोड पे क्लिक करें, देन डाउनलोड का फोल्डर ओपन कर लें। जिप फोल्डर पर राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट फाइल के ऑप्शन को सिलेक्ट करें एंड देन जो नेक्स्ट टैब आपके पास खुले उस पर ओके को क्लिक करें। जिप फोल्डर ओपन हो जाएगा और इसके अंदर जो आपका जो फ़ॉन्ट है उस पर फिर आप डबल क्लिक करेंगे तो आपके पास दो ऑप्शन आएंगे, प्रिंट और इंस्टॉल। तो आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे।
ठीक है। और इंस्टॉल होने के बाद आप इसको, इसके नाम को देख लेंगे कि इसका नाम क्या है। फिर आप अपने वापस से Illustrator ओपन करें। ओपन करने के बाद जो फ़ॉन्ट टाइप्स होती हैं जहाँ पे, वहाँ पे आप फ़ॉन्ट के नेम से सर्च बार पे डायरेक्ट आप सर्च कर लें। सर्च करने के बाद आप ओके एंटर करें एंड दैट्स इट। इस तरीके से आप कोई भी फ़ॉन्ट अपने Illustrator में ओपन कर सकते हैं डाउनलोड करके। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। For more video subscribe to my channel. Thank you so much.